जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कमजोर पड़ जाएं तो आवाज बुलंद करनी पड़ती है। बोल कि लब आजाद हैं तेरे। न्यूज क्लिक पर मेरे साथ।
बोल के लब आजाद है तेरे, बोल ज़बां अब तक तेरी है।
जानते हैं क्या कहा है प्रधानमंत्री नरेंद्र MODI ने? MODI जी ने कहा है कि धारा 370 को हटाए जाने के बाद जो पार्टी के नेता छाती ठोक रहे थे, इसे बंद कीजिए। उन्होंने कहा कि आगे बहुत लंबा रास्ता है, बहुत आगे लंबी लड़ाई है। जी हां, आप में से वो मूर्ख लोग जो KASHMIR में जमीन खरीदने के पे ऊपर भद्दे जोक्स कस रहे थे या वहां की लड़कियों से शादी करने की बात कर रहे थे, उनके लिए कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री का संदेश है। और प्रधानमंत्री क्यों चिंतित है मैं आपको बताता हूं। प्रधानमंत्री इसलिए चिंतित हैं क्योंकि अब तक हम ये उम्मीद कर रहे थे कि इस मुद्दे का अंतर्राष्ट्रीयकरण नहीं होगा, मगर संयुक्त राष्ट्र ने बहुत ही तल्ख शब्दों में भारत में KASHMIR को लेकर जो हालात हैं उससे चिंता जाहिर की है। सुनिए क्या कह रहा है संयुक्त राष्ट्र।
We're deeply concerned that the latest restrictions in Indian administered Kashmir will exacerbate the human rights situation in the region. Uh, we're seeing, again, blanket telecommunications restrictions, perhaps more blanket than we've ever seen before. Uh, the reported arbitrary detention of political leaders and restrictions on peaceful assembly. Um, these restrictions will prevent the people of Indian administered Kashmir and their elected representatives from participating fully in democratic debate about the future status of Jammu and Kashmir. Under the International Covenant on Civil and Political Rights, which India has ratified, the right to freedom of opinion and expression includes the freedom to seek, receive, and impart information.
आप जानते हैं इस बयान में मुझे सबसे ज्यादा चिंतित करने वाली बात यह लगी है कि उन्होंने इंडियन एडमिनिस्टर्ड KASHMIR, KASHMIR नहीं कहा है, इंडियन एडमिनिस्टर्ड KASHMIR. प्रधानमंत्री की चिंता यहीं से उभर कर आती है। प्रधानमंत्री की चिंता इस बात को लेकर भी उभर कर आती है क्योंकि हमारे यहां से कुछ ऐसी रिपोर्ट्स हुई थी जिसमें यह दावा किया गया था। क्या दावा किया गया था? कि हमने अमेरिका को कॉन्फिडेंस में ले लिया है धारा 370 हटाने से पहले। अब खुद अमेरिकी विदेश मंत्रालय का यह बयान आया है जो मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं। Contrary to press reporting, the Indian government did not consult or inform the US government before moving to revoke Jammu and Kashmir's special constitutional status. जो रिपोर्ट किया जा रहा है उससे बिल्कुल उलट, भारत ने हमें नहीं बताया था कि हम KASHMIR में यह बड़ा परिवर्तन करने जा रहे हैं। यही नहीं दोस्तों, अमेरिका में जो वहाँ की विदेश नीति को लेजिस्लेट करती है, वहाँ की जो फॉरेन अफेयर्स कमेटी है, उसका भी एक चिंतित कर देने वाला बयान आया है, जो कहता है transparency and political participation are the cornerstones of representative democracies and we hope the Indian government will abide by these principles in Jammu and Kashmir. क्या कह रहे हैं ये? वो ये बात कह रहे हैं कि जो ऐसी डेमोक्रेसीज जो कि लोगों की उम्मीदों की नुमाइंदगी करते हैं, वहाँ पर पारदर्शिता होनी चाहिए, वहाँ पर राजनीतिक भागीदारी होनी चाहिए। मगर आज, आज मुद्दा यह नहीं है दोस्तों, आज मुद्दा ये तीन विषय हैं। पहला, बाराबंकी की ये लड़की जिसने उन्नाव को लेकर चिंता जाहिर की थी। दूसरी तस्वीर है किरण मजुमदार शॉ, जिन्हें सरकार के एक बड़े अधिकारी ने चेतावनी दी है कि तुम इनकम टैक्स के मामलों पे बोलना बंद करो। और तीसरी तस्वीर वित्त मंत्रालय की, जहाँ के पत्रकारों से कहा गया है कि आप सवाल करना बंद करो। आज का मुद्दा है सवाल क्यों ना करें। जी हाँ दोस्तों, KASHMIR पर तो हम लगातार बात कर रहे हैं, धारा 370 पर जश्न तो मनाया जा रहा है, मगर इन मुद्दों को आप नहीं भूल सकते। महिलाओं की सुरक्षा जिसे पूरी तरह से एक्सपोज किया गया है उन्नाव मामले में, अर्थव्यवस्था जो पूरी तरह से चरमरा रही है, जिस पर मीडिया कोई सवाल नहीं कर रहा है। सबसे पहले मैं आपका ध्यान खींचना चाहूँगा बाराबंकी की इस लड़की की तरफ। इस लड़की ने पुलिस से उन्नाव मामले को लेकर सवाल पूछे थे, जिसके मैं तीन हिस्से आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ। नतीजा यह हुआ दोस्तों कि उसका परिवार इतना डर गया, इतना डर गया कि उसे स्कूल भेजना बंद कर दिया। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि उनके पूछे गए सवाल का पहला हिस्सा क्या है।
सर, जैसे आपने कहा कि हमें डरना नहीं चाहिए और आवाज़ उठानी चाहिए, प्रोटेस्ट करना चाहिए, तो सर मेरा ये सवाल था कि अभी थोड़ी देर पहले लखनऊ में एक 18 साल की लड़की के साथ BJP नेता ने रेप किया और फिर, अ, उसके सर फिर उसके फादर की, अ, वो तो दिखाया गया कि एक्सीडेंटली डेथ हुई, बट ये सबको पता है कि वो डेथ नहीं थी, वो एक्सीडेंट नहीं था। और उसके बाद जब वो लड़की, उसकी माँ और लॉयर तीनों जा रहे थे कार से, तो उस कार का ट्रक से, अ, ट्रक ने उसे उड़ा दिया कार को, और उस, उस ट्रक के पीछे कार जो प्लेट थी वो पूरी ब्लैक पेंट थी, उस पर नंबर तक नहीं लिखा
यह सवाल इस लड़की ने किया था, मगर डर इसी के परिवार में बैठा दिया गया। और आप जानते हैं क्यों डर इसलिए बिठा दिया गया कि अभी उन्नाव की वो बेटी ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट में संघर्ष कर रही है, अभी भी संघर्ष कर रही है, मगर जो बलात्कार का आरोपी है कुलदीप सेंगर इस तरह से खुलेआम प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है। आप मुझे बताइए, बलात्कार के कितने आरोपियों को इस तरह से छूट दी जाती है कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सकें? तो मैं क्यों ना मानूं कि भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह से अब भी कुलदीप सिंह सेंगर के पक्ष में? अब सुनिए आशीष सिंह, ये हैं BJP के विधायक। आज इनकी आंखों में आंसू हैं कि भाई कुलदीप सिंह सेंगर के साथ क्या हो रहा है, अत्याचार हो रहा है। सुनिए।
पर ही पांचजन्य का काम करेगा आज हमारा स्वर ही, और युग का वेद व्यास करेगा अपनी कार्य समीक्षा। हम कंचन है कांच नहीं, ले लो अग्नि परीक्षा। ऐसे कठिनाइयों के दौर से गुजर रहे हम सबके बीच के अपने भाई आदरणीय कुलदीप सेंगर जी हम सबके बीच में नहीं है, किन्हीं कारणवश समय का कालचक्र कहा जाएगा, लेकिन फिर भी हम सबकी शुभकामनाएं हैं। जितनी भी कठिनाइयां हैं, जितने भी समय खराब है, उन सब से लड़कर वो निश्चित तौर से आप सबके बीच में आप सबका नेतृत्व करने पहुंचेंगे।
तो ऐसे में मुझे बताइए, BARABANKI की वो लड़की और उसका परिवार डरेगा नहीं तो क्या करेगा? क्या यह सवाल नहीं उठाना जाना चाहिए कि आखिर उस परिवार की सुरक्षा क्यों हटाई गई थी? क्या यह सवाल नहीं उठाया जाना चाहिए कि परिवार लगातार अरसे से गुहार लगा रहा था कि उसे जान का खतरा है, मगर फिर भी उसकी बात को अनसुना कर दिया गया? अब हम रुख करते हैं उनके इस बयान के दूसरे हिस्से का। इस दूसरे हिस्से में वो लड़की क्या कहती है, सुनिए।
अगर हमें प्रोटेस्ट करना है, अगर कोई आम इंसान है उसके खिलाफ हम प्रोटेस्ट कर सकते हैं, बट अगर कोई नेता है या कोई ऐसा इंसान है, बड़ा इंसान है, तो उसके, उसके खिलाफ उसके खिलाफ हम कैसे प्रोटेस्ट करें? जबकि ये बात हम जानते हैं कि अगर हमने प्रोटेस्ट किया तो उसका कोई एक्शन नहीं लिया जाएगा, या अगर एक्शन लिया भी गया तो कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि अभी जैसे हमने देखा वो लड़की बहुत क्रिटिकल हालत में और हॉस्पिटल में है।
<laughs> नेता के खिलाफ कैसे प्रोटेस्ट करेंगे बताइए? और ये लड़की का सवाल क्यों जरूरी है मैं आपको बताना चाहूंगा। इसमें तीन पहलू सामने उभर कर आते हैं। पहलू नंबर एक, सबसे पहले जैसे कि कुछ देर पहले मैंने आपको बताया, आशीष सिंह जो कि BJP का एक विधायक है, उसने क्या कहा था। क्या मुझे आपको बताने की जरूरत है कि इस मामले में अब भी AMIT SHAH जो कि देश के गृह मंत्री हैं वो खामोश हैं? प्रधानमंत्री ने कुछ नहीं कहा। इस मुद्दे को लेकर Sakshi Maharaj लगातार अपना समर्थन जो है कुलदीप सिंह सेंगर को जतलाते हैं।
पहलू नंबर दो, यानी कि राजनीतिक संरक्षण पार्टी से निकाले जाने के बाद भी ये आदमी खुलेआम जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है, इसे पूरी तरह से छूट दी जाती है। और जैसे कि मैंने कहा, प्रधानमंत्री MODI खामोश, योगी खामोश, क्या इसलिए kuldeep singh sengar के हौसले बुलंद हैं? अब हम रुख करना चाहेंगे इस लड़की के तीसरे बयान का, तीसरे हिस्से का बयान के।
और जैसे हमने निर्भया केस देखा, फातिमा का देखा, तीन साल की लड़की के साथ हुआ, तो हमें क्या गारंटी है कि अगर हम प्रोटेस्ट करते हैं, प्रोटेस्ट करना चाहिए, लेकिन अगर हम प्रोटेस्ट करते हैं तो क्या गारंटी है कि हमें इंसाफ मिलेगा? क्या हमारी बात नहीं अगर मेरे साथ ऐसा कुछ होता है और मेरे मैं अगर डायरेक्ट रिएक्ट हूँ इस बारे में, उसके बाद अगर मैं प्रोटेस्ट भी करती हूँ तो क्या गारंटी है कि मैं सेफ रहूँगी? क्या गारंटी है कि मेरे साथ कुछ नहीं होगा?
बताइए, बलात्कार के आरोपियों के खिलाफ, बलात्कार की पीड़ित के पक्ष में अगर आप प्रोटेस्ट करना चाहते हैं तो वो भी गुनाह हो जाता है। क्या आप इसकी कल्पना कर सकते थे 2013 में या 12 में जब निर्भया के साथ वो कांड हुआ था? तब पूरा देश सड़कों पर था, तब कोई पॉलिटिकल पार्टी जो है उसके बलात्कारियों के फेवर में नहीं थी। मगर हमने जैसा लगातार देखा है, कठुआ मामले में पूरी की पूरी BJP जो है वो सड़कों पर थी, बलात्कार के जो आरोपी हैं, जो अब गुनाहगार हैं, उनके पक्ष में। हकीकत यह है। इसीलिए दोस्तों उस लड़की के सवाल वाजिब हैं, मगर जैसे कि हमने बताया ना, अब उसी का परिवार डर में जी रहा है। जवाबदेही किसकी है बताइए योगी जी। और अब हम रुख करते हैं किरण मजुमदार शॉ का। दोस्तों, कहीं ना कहीं धारा 370 के जश्न में कई खबरें दबा दी गई थी, जिसमें एक ये खबर भी थी और बहुत इंपॉर्टेंट खबर है। बायोकॉन की जो चीफ हैं, इस देश की एक बहुत ही शक्तिशाली बिजनेस वुमन किरण मजुमदार शॉ ने एक बयान दिया है जिसमें उन्होंने कहा है कि मुझे सरकार के एक बड़े गवर्नमेंट ऑफिशियल ने फोन करके कहा कि आप इनकम टैक्स विभाग पर टिप्पणी करना बंद कीजिए। कैफे कॉफी डे के संस्थापक वीजी सिद्धार्थ की जिस तरह से आत्महत्या हुई थी उस पर आप बोलना बंद कीजिए। यह हालत उस औरत की है जो एक बड़ी बिजनेस वुमन है, जो एक शक्तिशाली बिजनेस वुमन है, उन्हें तक कहा जा रहा है। देखिए, मैं ये तो जानता हूं कि पत्रकारों को, संपादकों को यह शख्स यानी कि नृपेंद्र मिश्रा कॉल करते हैं प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस से, ये वो सरकारी मुलाजिम है। मगर किरण मजुमदार शॉ को कौन सा सरकारी मुलाजिम कॉल करके बोल रहा है? क्योंकि जबकि वो देश की इतनी बड़ी बिजनेस वुमन है, जाहिर सी बात है उन्हें किसी बहुत ही बड़े सरकारी मुलाजिम ने कॉल किया होगा। ये लोकतंत्र है, ये पारदर्शिता है। और जब आपके सामने ये मुद्दे रखे जाते हैं तो आप लोग उग्र हो जाते हैं, आप लोग गाली गलौज पे उतर आते हैं। दोस्तों, देखिए, आप एक बात मानिएगा कि एक संदेश साफ तौर पर दिया जा रहा है कि बोलो मत, पूछो मत, सवाल मत करो। मगर देश की अर्थव्यवस्था इस तरह से बदतर हो रही है, ऑटो इंडस्ट्री के इतने बुरे हाल हैं, ढेरों खबरें हैं। ये देखिए सिलसिलेवार तरीके से आपके सामने एक एक खबर है कि ऑटो इंडस्ट्री के कितने बुरे हालात हैं, लाखों की तादाद में नौकरियाँ जा रही हैं, कोई डिमांड नहीं है, कोई सप्लाई नहीं है। अब मैं आपको सिलसिलेवार तरीके से बताना चाहता हूँ कि इंडस्ट्री के दिग्गज हिम्मत करके क्या बातें कर रहे हैं। सबसे पहले आपके सामने राहुल बजाज की मिसाल। क्या कह रहे हैं राहुल बजाज? ना निवेश है ना मांग है, क्या विकास और ग्रोथ आसमानों से होगा? सरकार असलियत को छिपा रही है, मगर हकीकत तो हकीकत है। यह बात कही राहुल बजाज ने। अब 20 अरब डॉलर्स की company Larsen and Toubro Infotech Global के मालिक ए एम नायक क्या कह रहे हैं, सुनिए। 20 अरब डॉलर की यह कंपनी है। सरकार आखिर आर्थिक मंदी पर खामोश क्यों है? आने वाले वक्त में विकास दर 6.5% से ज्यादा नहीं होगी। सरकार के आंकड़ों पर कितना विश्वास किया जाए, कहा नहीं जा सकता। कई उद्योग वियतनाम जा चुके हैं, क्यों? आखिर क्यों ये तमाम इंडस्ट्रीज वियतनाम जा रहे हैं, फिलीपींस जा रहे हैं, भारत छोड़ छोड़ के? इसके मायने समझते हैं आप? और तब भी आप खामोश रहेंगे, तब भी धारा 370 पर आप जश्न मनाते रहेंगे, मगर बुनियादी मुद्दों से खुद को महरूम रखेंगे जिसका ताल्लुक सीधे आपसे है। अब एचडीएफसी के बैंक प्रमुख दिलीप पारेख के मुताबिक अर्थव्यवस्था में जबरदस्त मंदी है और यह समस्या नॉन बैंकिंग फाइनेंस सेक्टर में पैसे की कमी में के चलते है। उम्मीद है कि त्योहारों के वक्त बाजारों में ऊर्जा फिर से आएगी। दोस्तों, मैंने सिलसिलेवार तरीके से आपको बताया कि देश के जो बड़े-बड़े जाने माने उद्योगपति हैं वो आखिर क्या सोचते हैं देश की अर्थव्यवस्था के बारे में। आप आँखें मूंदे रह सकते हैं, जैसे कि हर मुद्दे पर रहता है, मगर मैं मीडिया का वो हिस्सा नहीं हूँ जो हकीकत को आपसे दूर रखूँगा, क्योंकि अगर हकीकत को आपसे दूर रखा जाएगा तो हालात सुधरेंगे नहीं। आपके किचन में अगर आग लगी हो तो आप बाहर से दरवाजा नहीं बंद कर सकते हैं और यह उम्मीद नहीं कर सकते हैं कि घर में आग नहीं फैलेगी। पहले किचन में घुसिए, उस आग को बुझाइए और यह ध्यान रखिए कि उस आग से कहीं आपका पूरा घर ना झुलस जाए। अजीत डोभाल की यह तस्वीर शोपियाँ की कई गोदी मीडिया के पत्रकार जो हैं वायरल कर रहे हैं कि देखिए साहब, KASHMIR में हालात सामान्य हैं। वहाँ से कोई खबर नहीं आ रही है, वहाँ से टेलीफोन लाइंस बंद हैं और यह प्रोपेगेंडा की तस्वीर जो है वो सार्वजनिक की जा रही है। क्यों? अब बारी है तीसरे और आखिरी मुद्दे की जो निहायत ही शर्मनाक है। finance ministry यानी वित्त मंत्रालय की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है और पत्रकारों से कह दिया जाता है कि आप सवाल नहीं पूछेंगे, हम आपको एक हैंडआउट यानी कि एक कागज का पन्ना दे देंगे, बस आप घर वापस चले जाइए।
इसको लेकर पत्रकार जो हैं विरोध करते हैं और प्रेस कॉन्फ्रेंस छोड़कर चले जाते हैं। मगर छोड़े जाने से पहले जो इकोनॉमिक सेक्रेटरी हैं वो प्रेस कॉन्फ्रेंस से बाहर जाते हैं, किसी से फोन पर बात करते हैं और वापस आकर कहते हैं नहीं साहब, आपके सवाल नहीं लिए जाएंगे। यह हालत उस मंत्रालय की है दोस्तों जहां सबसे ज्यादा दिक्कत है। मैं क्यों कह रहा हूं सबसे ज्यादा दिक्कत है? मैं सवाल यहां पर Nirmala Sitharaman पर नहीं उठा रहा हूं, मैं सवाल उठा रहा हूं देश की अर्थव्यवस्था की, जिससे सीधी जिम्मेदारी है देश के वित्त मंत्रालय की। और वो वित्त मंत्रालय नहीं चाहता कि पत्रकार उनसे सवाल पूछें। <laughs> और दोस्तों, ये चीज जो अखबारों के पहले पन्ने में होनी चाहिए थी, ये चीज जो हर टेलीविजन में डिबेट का मुद्दा होनी चाहिए थी, उसे किस तरह से दफन कर दिया गया पिछले हफ्ते आपको पता ही नहीं चला। और सच बताएं आपको कोई फर्क नहीं होगा, क्योंकि आप तो धारा 370 का जश्न मना रहे हैं, मगर आप ये नहीं जान रहे हैं कि बद से बदतर होती अर्थव्यवस्था हमारे परिवारों में एक दिन रोजी रोटी के लाले ला देगी, आप में असुरक्षा की भावना ला देगी। और वो इसलिए होगा क्योंकि आपने सरकार से तीखे सवाल नहीं किए। वो सरकार जो राष्ट्रवादी, छद्म राष्ट्रवादी मुद्दों में आपको भटकाती रही और जो बुनियादी मुद्दे थे रोजी रोटी के, उससे आप महरूम रह गए। खैर, आपको मुबारक इस तरह का राष्ट्रवाद।